हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Priti's Kitchen में। तो आज मैं लेकर आई हूँ ड्रमस्टिक की दाल की रेसिपी। आप क्या कहते हो ड्रमस्टिक को? कई जगह पे इसे ड्रमस्टिक, सहजन, शेंगा, मोरिंगा के नाम से जानते हैं। Drumstick Daal एक ऐसा भोजन है जो केवल स्वाद से भरा हुआ नहीं बल्कि इसमें पोषक भी छुपी होती है। इसमें toor daal और ताज़े ड्रमस्टिक का यूज़ होता है जो हर घर में आसानी से बनाया जा सकता है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे 200 ml के बराबर toor daal लिया है। इसको पहले हम वॉश कर लेंगे। तो मैंने इसको पानी डाल के अच्छे से एक बार वॉश कर लिया है। इसको हम प्रेशर कुकर में बनाएंगे तो इसका पानी धो के हम पूरा छान लेंगे। फिर मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक गिलास पानी, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ड्रम स्टिक को इस साइज़ में कट कर लिया है। साइज़ हमें इतनी ही रखनी है और इसके छिलके हमें नहीं निकालने हैं। इसको भी मैंने वॉश करके इसमें पानी लगभग मैंने एक ग्लास लिया है। हम इसमें आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। मैंने प्रेशर कुकर को चढ़ा दिया है। हमें दो विसल आने तक पकाना है इसे। तो दो विसल आ गया है, आप देख सकते हैं मैंने प्रेशर कुकर को बंद कर दिया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारा दाल भी पक गया है और ड्रम स्टिक को हमें 80% ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आधा ग्लास पानी लिया है। हम दाल में डाल के उसको अच्छे से एक बार हिला लेंगे। इंग्रेडिएंट्स में मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़ा साइज़ का प्याज, एक बड़ा साइज़ का टमाटर, पाँच से छः हरी मिर्च, करी पत्ता, अदरक लहसुन का पेस्ट और हरा धनिया। मसालों में मैंने यहाँ पे लिया है एक चौथाई चम्मच hing, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच kasturi methi, आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च लिया है और एक चम्मच जीरा। तो चलिए हम दाल बनाना शुरू करते हैं। फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है। अब मैं इस पर कढ़ाई चढ़ा दूँगी। कढ़ाई को हम गर्म होने देंगे। तो कढ़ाई भी हमारी गर्म हो चुकी है। मैं इसमें ऐड करूँगी दो बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल को हम गर्म होने देंगे। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ जीरा। जीरा को हम चटकने देंगे। तो लीजिए जीरा हमारा अच्छे से चटक गया है। मैं इसमें ऐड करूँगी कटा हुआ प्याज, कटी हुई बारीक हरी मिर्च, करी पत्ता। इन्हें हम चला लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए हम इन्हें सौते कर लेंगे। प्याज को हमें सॉफ्ट होने तक भूनना है, तो हम इसे चलाते रहेंगे। फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। तो आप देख सकते हैं अब मैं ऐड कर रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी हम चला लेंगे।
इन्हें हम अच्छे से भून लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा प्याज और अदरक अच्छे से भून चुका है। मैं इसमें ऐड करूँगी अब कुछ मसाले। मैंने लिया है यहाँ पे हल्दी पाउडर और हींग। मिक्स कर लेंगे इसे। मसाला अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो मैंने टमाटर ऐड कर लिया है, ऊपर से मैं नमक ऐड कर रही हूँ। नमक जो है वो टमाटर को गलाने में मदद करता है तो टमाटर डालने के बाद ही हम नमक डालते हैं। तो इसे भी हम आ, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। टमाटर सॉफ्ट होने तक हम, हम इसे भूनेंगे। तो आप देख सकते हैं टमाटर सॉफ्ट हो गया। मैं डालूँगी लाल वाली चटनी आधा चम्मच। इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट मिक्स करने के बाद मैं इसमें अब ऐड करूँगी ड्रम स्टिक। आप इसे क्या कहते हैं कमेंट में ज़रूर बताना। तो हम इसको ऐड कर लेंगे, इसको भी चला लेंगे अच्छे से। इसे हमें दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाना है। तो दो से तीन मिनट होने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दाल। मैं यहाँ पे इसको धो के पानी ऐड कर रही हूँ। दाल में आप पानी अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे लिया है आधा ग्लास पानी, मैं इसमें ऐड कर दूँगी क्योंकि इसे हमें और तीन से चार मिनट तक पकाना है मीडियम फ्लेम पे। तो मैंने यहाँ पे लिया है आधा ग्लास पानी, इसको मैं ऐड कर दूँगी। लास्ट में हम डालेंगे कसूरी मेथी, इसको भी मिक्स कर लेंगे चला के अच्छे से। इसे पकाने के बाद इसकी थिकनेस जो है वो थोड़ी थिक हो जाएगी तो खाने में भी अच्छा लगेगा। तो ऊपर से हम डालेंगे हरा धनिया और इसे ढक के तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट के बाद हमारा दाल कितना बढ़िया बन चुका है और ये सर्व करने के लिए भी रेडी है। मैं फ्लेम को अब बंद कर दूंगी। तो फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। इसको हम एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया बनी है हमारी ड्रम स्टिक के दाल। मुझे तो काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। मैं चाहती हूँ आप भी इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें।
दाल को तड़का देने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ थोड़ा सा ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद मैं इसमें डालूँगी जीरा।
जीरा डालने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी डेढ़ सूखी वाली लाल मिर्ची और रेड चिल्ली पाउडर। तो तड़का हमारा तैयार है।
ये Drumstick Daal एक सादा, भरपूर और स्वादिष्ट भोजन है, जो घर के सदस्यों को बहुत ही खुशी और पोषक दोनों प्रदान करता है। सर्व करें गर्मा गर्म चावल या रोटी के साथ और स्वाद का सफ़र शुरू करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।